नमस्कार स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ओलाइन इस्टिटूट टार्गिट वित आलोग में मैं रवीतिवारी करेंट अफेर्स के एक नए अपिसोड के साथ आपके समख्च बस्तित हूँ इससे पहले हम लोग करेंट अफेर्स में काफी बात कर चुके हैं क्या क्या बात हम लोग उने किये एक बार आपको विरीफ कर दे हम लोग खेल की बात कर चुके हैं पुरुसकार की बात कर चुके हैं बार सिक सम्मेलन और आयोजन जो आपकी हुए उनकी बात कर चुके हैं 2020 ए एप और पोर्टल की जो है बात कर चुके हैं कोविट से सम्मंद अलग-अलग राज्यों ने जो एप और पोर्टल जारी किये और जो अभ्यान चला है उनकी बात कर चुके हैं प्रमुक करांतियों की बात कर चुके हैं और जो प्रमुक एप और पोर्टल भारत सरकार के हैं उ सेन अभ्यास के बारे में पूरी बात करेंगे सुचकांक और सेन अभ्यास ऐसी विशाबस्तू है कि यहां से 2-3 प्रिश्ण आपके हमेसा बनते हैं यदि हमलोग देखें तो लगभग अगर हम 20 सूचकांग को तयार कर लें और 20 सेन अभ्यास को तयार कर लें तो घुमा फिरा कि वही सूचकांग जो हमारे लिए महत्पूर है वो 20 है ऐसे सूचकांग हम 20 तयार कर लें तो फिर सूचकांग का जो प्रिशन होता है वो हमारा बाहर नहीं होता पिर मुख सेन गतिव वीडियो में हम लोग बहुत जल्ली से इन दौनों चीज़ों को पूरा करते हैं नोट्स में मैंने बहुत जरूरी ही चीजें लिखी है जैसे आप लोग सूचकांक में बहुत पढ़ते हैं शुच कांक में किवल दो विसाय आपको पढ़ने है कि भारत का इस्थान कौन सा है सूचकांक में और पहला इस्थान किसका है यदि हम लोग देखें तो सूचकांक के साथ बहुत सारे डिटेल आपको दिये जाते हैं जारी करता संस्था लेकिन आप लोग उन्हें ने सारणी वनाई है जो टैबुलेसन किया है उसमें चार कॉलम है क्या आप कुल देशों की संख्या जारी करता संस्था प्रतमिस्थान और भारत का स्थान लेकिर आपको जो फोकस करना है सुचकांक में एक चीज पर कि भारत का स्थान क्या है और पहला स्थान किसका है क्योंकि इस समय में जो अधिक्तम पृष्ण बने है वो आपके यहीं से बने है तो आए शुरुबाद करते उससे पहले मैं संस्था की तरफ से एक जरूरी जानकारी आपको दे दू आपके UPSI rankers match में प्रिवेस प्रिक्रिया लगातर प्रारंब है 7 अगस्त से इस match में पढ़ाई लिखाई प्रारंब होने चल लए है आप सभी जिन सदस्यों को जिनके भाई बहनों को परचतों को बास्तों में इस बार UPSI में जो है सलेक्ट होना है उन सभी लोगों को आप बटाएए न्यूंतन सुल्क में rankers match हम लोग ला रहा है बहुत अलग तरीके सिसमें पढ़ाएंगे साथ अगस्त तक इसमें प्रिवेश प्रिक्रिया जारी है यह WhatsApp नंबर है इस WhatsApp नंबर पर entry RSI लिखकर आप प्रिवेश सुनेश्चित करा सकते हैं यदि आपको individual math में admission लेना है individual reasoning में admission लेना है या individual method reasoning के combo batch में admission लेना है जो सभी परिक्षाओं के लिए एक जरूरी पक्ष है method reasoning तो इसके लिए भी बैस संचालित हो रहा है नया बैस है और आप entry email लिखकर इस number पर WhatsApp करेंगे तो हमारी team आप से संपर्क करेंगी लेकपाल की जो 8000 वेकिंसी आने वाली है लेकपाल की उन 8000 वेकिंसी के लिए भी नया बैस संचालित हो रहा है entry लेकपाल लिखकर आप इहां से भेज दीजिए और entry लेकपाल लिखकर आप WhatsApp करेंगे तो हमारी team संपर्क करेंगे जो लोग सुपर टेट में admission लेना चाहते हैं वो भी admission ले सकते हैं किसी भी जानकारी के लिए प्राता 9 बजे से लेके सामके 7 बजे तक नीचे संस्थान के number दिये गए हैं कोई संका हो कोई संकोच हो कोई बास समझ में नहीं आ रही हो तो इन numbers पर फॉन करके भी आप अपने प्रिवेश को सुनेश्चित करा सकते हैं आईए अब हम लोग पढ़ाई लिखाई की सुरुबात करते हैं तो सबसे पहले आज के एपिसोड में हम सुचकांग से प्रारम करते हैं विवेन रिपोर्ट सुचकांग जैसे मैं पहले ही आपको इसफ़र्श्ट कर चुका हूँ और समझा चुका हूँ आराम से इसको समझेगा कि कॉलम आपके बनाएगा है कितने रिपोर्ट जिसमें आपके लिए जो सबसे महत्पूर को अलम है वो दो है क्या सीर्स स्थान किसका रहा एक तो आपको याद रखना है और भारत का स्थान कौन सा है या रेंग कौन सी एक आपको ये याद रखना है क्योंकि इन ही दोनों से ही आपके पूछे जाते हैं आएए शुरुबात करते हैं सबसे पहला सूचकांग जो आपसे पूछा गया है वो है भरष्टाचार बुद सूचकांग 2020 कुल देशों की संख्या कितनी है 180 है डेनमार्क और न्यूजीलेंड संयुक्त रूट से पहले स्थान पर है देश भारत का स्थान कौन सा है 80 जारी कर सुचकांग और जारी न्यूजीलेंगे लोकतंत्र बूच्पंग 2020 में लगवख लगवख सभी देशों को सामिल किया गया है एकसो सरसर देश जब भी पचास देश एकसो पचास देशों को से जादा को सामिल किया जाता है तो इसका मतलब है यह वैस्विक स्थर पर इसको मापा गया है क्योंकि भूत सारे सुचकांग कैसे होते हैं कि मेजर्मेंट में कई देश ऐसे होते हैं जो राष्ट होने के नॉम्स पूरे नहीं करते इसलिए वहाँ पर उनकी संख्या को कम रखा जाता है जब कभी संख्या 150 से ज्यादा हो सामिल देशों की तो इसका मतलब है कि बैस्विक रूप से मेजर्मेंट इसका किया गया है लोकतंत्र सुचकांग 2020 में कुल सामिल देशों की संख्या 167 है नौर्बे का इस्थान आपका प्रथम है भारत का इस्थान 111 सुरी भारत का इस्थान 119 मा है 119 मा एकॉनमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा इससे जारी किया जाता है जलवायू परवरतन संक्रमण सुचकांग 2020 115 यहां पर पुल देश से जो सामिल है स्वीडन का इस्थान पहला है भारत का इस्थान 74 विस आर्थिक मंच द्वारा इससे जारी किया गया है देखे विस आर्थिक मंच द्वारा जितने भी जारी किये गए सुचकांग है उनकी एक अप अलग लिश करती है कई प्राइविट संस्थान भी इनको जारी करती है लिकिन विस आर्थिक मंच द्वारा जो संस्थान आपके जारी किये जाते हैं वह आपके लिए जरूरी है तो ध्यान रखेगा इनकी लिश्टिंग करिएगा सबसे ज़्यादा पुश्न पूशे जाने की गुण् क्या हुआ है 153 पुल देश थे आइसलेंड का स्थान पहला है भारत का स्थान एक सो बार्मा है और इसको जारी करता संस्ता कौन सा है बताइए विस आर्थिक मंच्छ है आपका आए आगे बढ़ते हैं विस खुसाली रिपोर्ट लगातार फिनलेंड इस सूचकांक में कई व भारत 144 में नंबर पर खुसाल है मुस्कुरारा आया है संयुक्त राश्य सतत्विकास समाधान द्वारा इससे जारी किया जाता है आईए आगे बढ़ते हैं विस प्रेश सुतंता सुचकांक हैं विस प्रेश सुतंता सुचकांक मोस्ट इंपोर्टेंट है कई बार आप से पूछा जा चुका है ध्यान दिजीगा कुल देशों की संख्या 180 है पहला स्थान नर्वेका है भारत का स्थान 142 मा है रिपोर्ट्स बिदाउट बॉर्डर्स फ्रांस की संस्था द्वारा इससे जारी किया जाता है इज आफ डूइंग विजिनस 2020 न्यूजिलेंड का स्थ पहला है भारत का स्थान 161 मा है और वर्ल्ड वैंक द्वारा इससे जारी किया जाता है जरूर याद रखेगा ध्यान दिखेगा फिर देखें गिलोबल जेंडर रिपोर्ट इंडेक्स 2020 है ना आइसलेंड का स्थान पहला है एक सो बार्रमा स्थान भारत का है और विस स्थान पहला है 72 इसमें भारत का है बैस्विक पृति भाव पृतिस परधा 2020 स्विजे लेंड का स्थान फिर भारत का स्थान भात्रमा इंसीड द्वारा इसे जारी किया जाता है सोशल मोबिल्टी इंडेक्स एक बार पूछा भी जा चुका है आपसे पहले स्थान पर आर्ट से नो सूचकांक कैसे हैं जो विस आर्ट से की मन्च द्वारा जारी है उनकी एक लिस्टिंग करके उनको आपको जरूर पढ़ना है आगे बढ़ते हैं हम लोग हाँ यहाँ पर किट्स राइट्स इंडेक्स लिखा है आइसलेंड पहले स्थान पर है एक सो सत्रमा स्थान भारत का है और किट्स राइट्स फाउंडिशन द्वारा इसे जारी किया जाता है बैस्वेक आतंगवास सूचकांक में सबसे ज़्यादा प्रभावित दिस लेगा साथ कुल देश है दक्षर कुरिया का इस्थान पहला है भारत का इस्थान चोंगनमा है बोस्टन कंसलेंटिंग ग्रूप द्वारा इससे जारी किया जाता है क्लियर अंतर राष्ट्री बौद्धिक संपता सुचकांग 2019 इंपोर्टेंट है पूछा जाता है कुल सुचकांग एक बार हम लोग इसको भी देख चुके है बैस्विक नमाचार सुचकांग 2019 एक सो उन्तीस कुल देश है सुरिजर लेंड का इस्थान पहला है और भारत का इस्थान बाउनमा है इंसीड द्वारा इसे जारी किया जाता है और सान्ती से खतम करते हैं बैस्विक for economics and peace द्वारा इसे जारी किया जाता है तो ये तो बात थी महत्प्रोड सुचकांग को की इसके बाद अब सेन अभ्यासों की ओर हम लोग बढ़ चलते हैं आईए बात करते हैं सेन अभ्यास के बारे में देखें सेन अभ्यास में आपसे पूछा क्या जाता है पहले तो आप ये समझे लीजे सेन अभ्यास में आपसे पूछा जाता है कि किन किन देशों के मद्ध हुआ और दूसरी जो विसरबस्तु आपसे पूछी जाती है कि कहां आयोजित हुआ तो आपको दो चीजों पर यहां पर याद करने पर फोकुस करना है कभी-कभी मिलान करने के लिए भी आपसे दे दिया जाता है कि किनकिन देशों के मत आयोजित हुआ और कहां पर आयोजन हुआ सबसे पहला है आपका मिलन 2020 देखिए यहां से सुरूबात करते हैं बहुपक्षी देशों के 20 बहुपक्षी देश मतलब कई देश सामिल थे नौसेना का आयोजन था नौसेना का मद हुआ भारत और UK के मद हुआ थलसेना का आयूजन था और कहां पर आयूजित किया गया साली सवरी प्लेंस में इसको आयूजित किया गया UK में संप्रती नौमा 2020 ये कई बार आप से पूछा जा चुका है ध्यान दीजिएगा थलसेना द्वारा आयूजित भारत एवं देश के मद ये जो है आयूजित किया गया आपका किसका था बता है ये थलसेना का था उम्रोई मेघाले में संपन हुआ भारत के मेघाले में संपन हुआ उम्रोई नामकिस्थान पर संपन हुआ आये अभ्यास इंद्र 2019 तीनो सेना के मद किसकी तीनो सेना में इसमें जो है भाग लिया जल्थल वायू और देश कौन था था भारत था एवं रूस था भारत और रूस के मद तीनों सेना यह याद रखेगा अलग से आप से पूछा जा सकता है तीनों सेना उने इसम भाग लिया और कहां पर आयो जित हुआ बबीना में आयो जित हुआ धान दीजेगा बबीना जहांसी के पास एक केंट एरिया है बड़ा केंट एरिया है और यहाँ पर काफी जो है आधुनिक के अपडेट जो है सेना की सामगरी होती है और काफी यहाँ पर जगह है सेना के पास पूरा बबीना एक बसाया गया है वो पूरा सेने के अरिया है आर्मी एरिया है और वहीं पर यह आयुजिन आपका संपन हुआ आईए पाच में पर चलते हैं सिल्लेक्स नाम से ही किलियर है भारत और एसल देखी स्रीलंका याद करने के लिए भारत और सिल्लेक्स स्रीलंका के बीच नौ सेना द्वारा विसाखा पत्तनम में आयुजित किया गया सूरज किरर भारत और नेपाल के मद्ध है सूरज किरर नेपाल में आयुजिन हुआ सिट मैक्स भारत और सिंगापुर और थाइलेंड देखी ये भी तीन देशों का है सिट मैक्स भारत सिंगापुर और थाइलेंड फिर याद रखेगा जो तीन देशों के लिए हैं वह आपके लिए अलग हैं थोड़ा सा याद रखेगा तीन देशों के बीच नौ सेना दोरा पोर्ट बलेयर में आयोजिन किया गया क्लियर है आईए प्रवल दोस्तिक ऐसे जितने भी नाम होते हैं जिसे प्रवल दोस्तिक तो भारत और कजाकिस्तान के बीच थल सेना दोरा कजाकिस्तान में इसका आयोजिन किया गया मालावार 2019 अब ये फिर देखिए तीन सेना हैं भारत जापानों अमेरिका के बीच तीन सेना वाले जितने भी हैं ये आप जरूर याद रखिएगा भारत जापानों अमेरिका के बीच नो सेना दोरा जापान तरपर आयोजित किया गया नसीम अल-बहर नाम से ही किलियर है भारत और ओमान के बीच कहां पर गौवा में इसका आयोजिन किया गया आईए आगे बढ़ते है आराम से देख लिजे जायर अल बहर 2019 भारत और कतर के बीच दोहा में इसका आयूजिन हुगा कतर की राधधनी दोहा में हां काजिन्द 2019, भारत सेillä से नाम कजाकिस्तान तो बारत थल सेना द्वारा उत्तराखंड में आयूजित किया गया अईये घरोर छेए भारत एब फ्रानस की सेना के मद्द गरोर 6 का आईजिन किया गया ऑप्रेशन थर्ष्ट भारती रेल्वे दौरा चलायेगा ऑप्रेशन भारती रेल्वे द्वारा आप देखते हैं कि जब आप जाते हैं तो अनाधिकरत रूप से पानी की बोतले जोगे बेची जाती है उसको रोकने के लिए भारतिय रेलवे का पूरे भारत में चला गया यह अभियान है तो ऑप्रेशन थर्स्ट जुलाई 2019 में रेलवे परसर में अनारतिकर ब्रांड बाली पानी की बोतल की बिक्री पर लोक लगाने के लिए रेलवे सुरक्षाबल द्वारा चलाया गया दे दिक्कत होती थी तो ऑप्रेशन संकल चलाया गया दस्तलिक 2019 भारत और उजबेक स्थान के बीच यह आयुजित थलसेना द्वारा तासकंद में आयुजित किया गया तासकंद भारते इत्यास से भी जुड़ा हुआ है आप लोग कमेंट करके बताईएगा कि तासकंद भारत ना थी इसलिए बताईएगा आये ओप्रेशन संराइज टू मणीपूर नागालेंड असम्मेक सक्रिये कई आतंकबादी समुहों को खतम करने के उद्देश से भारत और म्यामार की सिनाओ द्वारा देखें ऑप्रेशन संराइज किस किस के बीच है तो आप कहेंगे भारत और म्यामार के बीच है क्यों है मनीपूर नागालेंड और असम में कई सक्रिया आतंकबादी के समुहों ऐसे हैं उनको खतम करने के उद्दिश से अभियान आपका चलाया यह रहा है अठार्मा सहियोग के जिन भारत और जापान के बीच है ना तट रक्षक बलद्वारा च जहांसी में आयोजन किया गया यह आयोजन भी जहांसी में नहीं हुआ बवीना में हुआ याद रखिएगा इस पेस्विक और आपका है हाँ ओसी इंडेक्स अब नाम सही क्लियर है ओजी इंडेक्स तो ऑस्ट्रेलिया और भारत के मद्दिस का आयोजन विसाखा पर तनम्म किया गया तो यदि हम लोग देखें यह कुछ पिरमुख आयोजन थे तो आज हम लोगों ने सूचकांग और सेन आपके जो अभ्यास हैं उन पर बात की एक नए एपिसोड के साथ जल्द ही आपके समग्चों बस्तित रहूंगा आपको किसी भी बैच में दी प्रिवेस ले बहुत बहुत धन्नवाद नमस्कार आज के लिए इतना है थैंक यू सो मच